Hello friend, welcome to my channel. मेरा नाम दिव्या है और मेरे चैनल का नाम Divya Cooking and Vlog है। आज मैं आप लोगों से एक रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को पूरा तक पूरा देखें।
आज मैं सहजन के जो फूल होते हैं उसकी सब्ज़ी बनाने वाली हूँ। आप इसे देख सकते हैं कि ये कितने फ्रेश और ताज़ा ताज़ा खिले खिले से हैं। इसे अभी तुरंत मेरे हस्बैंड ने पेड़ से तोड़ा है। अब मैं सहजन के सारे फूलों को हाथों से तोड़कर रख लेती हूँ। सहजन के फूल खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं और जिनका ब्लड प्रेशर हाई रहता है उनको ये इसे खाना ही चाहिए। इसके पत्ते भी बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। हम इसे अपनी भाषा में मुनगा फूल कहते हैं। अब मैं सहजन के फूलों को धोकर कढ़ाई में डाल देती हूँ भाप लगाने के लिए। मैं इसमें भाप लगाने के लिए थोड़ा सा चुटकी भर नमक और थोड़ा पानी डालकर इसे अच्छी तरह से भाप लेती हूँ। जब तक से मेरे सहजन बॉईल होते हैं तब तक से मैं इधर प्याज टमाटर को काट के रख लेती हूँ। और मसाले के लिए मैं जीरा, काली मिर्च, लहसुन, मिर्चा और प्याज को सिलवटे में पीस कर एक पेस्ट बना के कटोरे में रख लेती हूँ। अब मैं यहाँ पे चेक कर लेती हूँ कि सहजन के फूल अच्छी तरह से पके हैं या नहीं। यहाँ पर जो मैं मैंने पानी डाला था वो पूरा पानी सूख गया है। अब मैं इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ और तेल गरम करती हूँ। तेल गरम होने पर मैं इसमें मिर्चा और प्याज को डाल के अच्छा से गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेती हूँ। प्याज और मिर्चा को अच्छी तरह से गोल्डन होने तक पकाना है और जब ये इसका कलर चेंज हो जाता है तो हम इसमें टमाटर जो कटे हुए रखे हुए हैं उसको डाल देना है। टमाटर डालने के बाद अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक मिला देंगे। हाँ, ध्यान रहे कि नमक हमने पहले भी जब फूल को बॉईल कर रहे थे उस टाइम मिलाए थे, इसलिए नमक स्वाद अनुसार अच्छी तरह से ध्यान से मिलाना है। नमक डालने के बाद अब मैं इसमें पिसे हुए जो मसाले हैं उसे डाल देती हूँ और अच्छे से चला लेती हूँ।
और साथ ही मैं इसमें एक चम्मच हल्दी और एक चम्मच सब्ज़ी मसाला डाल के इसे अच्छी तरह से चलाऊँगी। मसाले को अच्छी तरह से पकाना है और इसे तब तक से पकाना है तब तक से इसका कलर ना चेंज हो जाए और इससे तेल ना निकलने लगे। मसाले को मैं अच्छी तरह से पका लेती हूँ और ये देखिए इसमें से तेल निकलना शुरू हो गया है। मसाले मेरे लगभग पक ही गए हैं। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसे अच्छी तरह से और थोड़ा सा पका लेती हूँ। मैंने इसमें पानी डाल दिया है और पानी डालने के बाद मैं इसे इसे थोड़ा सा और पका लेती हूँ। मसालों में उबाल आ गया है। अब मैं इसमें मुनगा के फूल को डाल देती हूँ और इसे मसालों में अच्छी तरह से पूरा मिला लेती हूँ। इसे अच्छी तरह से मिला लेने के बाद मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लेती हूँ और उसके बाद में इसे थोड़ा सा ढक के अच्छी तरह से पका लेती हूँ। मेरी सब्ज़ी पूरी तरह से बन गई है। अब मैं इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। मेरी ये सिंपल सी रेसिपी आपको कैसी लगे प्लीज़ मुझे बताएँ। अगर मेरी ये रेसिपी आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट भी करें।